pm modi पर अपमानजनक टिप्पणी की भारी कीमत चुकाएगा मालदीव। Boycott maldives जैसे सोशल मीडिया ट्रेंड से मालदीव को लगा तगड़ा झटका। easemytrip ने मालदीव जाने वाली भारत की सभी फ्लाइट की बुकिंग की रद्द। चलिए आपको बताते हैं भारत अगर रूठा तो मालदीव को कितना बड़ा झटका लग सकता है। नमस्कार, tv9 Delhi NCR देख रहे हैं आप और आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत इस चैनल में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रतिज्ञा कश्यप। सोशल मीडिया पर Boycott Maldives अभियान के बीच easemytrip ने एक बड़ा कदम उठाया है। easemytrip ने सभी मालदीव फ्लाइट की बुकिंग कैंसिल कर दी है। easemytrip एक भारतीय ऑनलाइन ट्रैवल कंपनी है और उसने ये फैसला हाल ही में pm modi की लक्षद्वीप की यात्रा को लेकर मालदीव के कुछ मंत्रियों की ओर से की गई अपमानजनक टिप्पणियों के बाद लिया है। इसे लेकर easemytrip कंपनी के को फाउंडर और सीईओ nishant pitti ने एक्स पर पोस्ट शेयर करते हुए कहा कि हमारे राष्ट्र के साथ एकजुटता में easemytrip ने मालदीव की सभी उड़ानों की बुकिंग को रद्द कर दिया है। इसके साथ ही easemytrip ने चलो लक्षद्वीप अभियान की शुरुआत की है। 4 जनवरी को अपने पोस्ट में प्रशांत पिट्टी ने ये लिखा कि लक्षद्वीप का पानी और समुद्र तट मालदीव जितने अच्छे हैं। हम easemytrip में इस प्राचीन गंतव्य को बढ़ावा देने के लिए विशेष ऑफर लेकर आएंगे, जहां हमारे पीएम नरेंद्र मोदी ने हाल ही में दौरा किया है। भारत और मालदीव के बीच विवाद लगातार अब बढ़ता ही जा रहा है। सोशल मीडिया पर हैशटैग Boycott Maldives ट्रेंड कर रहा है। pm modi पर की गई टिप्पणी को लेकर भारतीय पर्यटकों के बीच खासी नाराजगी देखी जा रही है और कई भारतीय पर्यटकों ने मालदीव जाने की अपनी जो यात्रा है उसे रद्द कर दिया है। अब चलिए आपको बताते हैं कि आखिर Boycott Maldives का ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ। दरअसल pm modi ने अपने लक्षद्वीप दौरे के अनुभव को एक्स पर शेयर किया था, जिसमें पीएम ने यह लिखा था कि जो लोग रोमांचकारी अनुभव लेना चाहते हैं लक्षद्वीप उनकी सूची में जरूर होना चाहिए। मैंने स्नॉर्कलिंग की भी कोशिश की, ये कितना ज्यादा उत्साहजनक अनुभव था। pm modi का ये पोस्ट काफी ज्यादा वायरल हुआ था और कई सोशल मीडिया यूजर्स ने लक्षद्वीप को मालदीव का वैकल्पिक पर्यटन स्थल बता दिया। मालदीव के 3 उप मंत्रियों ने pm modi की लक्षद्वीप यात्रा के बाद एक्स पर उनकी आलोचना करते हुए आरोप लगाया था कि नई दिल्ली इस केंद्र शासित प्रदेश को मालदीव के वैकल्पिक पर्यटन स्थल के रूप में पेश करने का प्रयास कर रही है, जिसके बाद युवा मंत्रालय में उप मंत्रियों मालशा शरीफ, मरियम शिउना और अब्दुल्ला महजूम माजिद को उनके पदों से निलंबित कर दिया गया। बावजूद इसके pm modi पर की गई टिप्पणी के बाद भारतीय पर्यटक मालदीव यात्रा कैंसिल करने के बाद लक्षद्वीप और दूसरी जगहों का प्लान बना रहे हैं। ऐसे में मालदीव के पर्यटन उद्योग को बड़ा झटका लगना तय माना जा रहा है। दरअसल मालदीव के जीडीपी का लगभग 56% टूरिज्म से आता है और वहीं दक्षिण एशिया के कुल अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन का लगभग 24% सिर्फ मालदीव में ही आता है। मालदीव के पर्यटन उद्योग में भारतीयों का बड़ा योगदान है। साल में 2 लाख से ज्यादा पर्यटक मालदीव जाते हैं।
एक रिपोर्ट की माने तो 2022 में लगभग 2.41 लाख भारतीय मालदीव गए और 2023 में भी लगभग 2 लाख लोग मालदीव गए थे। अब ऐसे में मालदीव को भारत से पंगा लेना भारी पड़ सकता है और इसलिए उसने बयानबाजी करने वाले तीनों मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया है और मालदीव सरकार लगातार उनके बयान की निंदा भी कर रही है। और साथ ही साथ आपको बताएं कि कई ऐसे एक्टर एक्ट्रेस हैं भारत के जिन्होंने इस बयानबाजी की निंदा की है। उन्होंने कहा है कि pm modi पर इस तरह की टिप्पणी से बचना चाहिए मालदीव को, क्योंकि जो पर्यटक हैं, भारतीय पर्यटक जो मालदीव जाते हैं, वो ऐसी टिप्पणी के बाद मालदीव नहीं जाएंगे। और अब हो सकता है कि लक्षद्वीप में जो भारतीय पर्यटक हैं वहां वैसे ही उमड़े, क्योंकि pm modi ने खुद इसके बारे में ट्वीट किया है और वहां के रोमांचकारी सफर को साझा किया है।